आज हम लोग जिस कविता पर चर्चा करने जा रहे हैं, कविता का शीर्षक है कैमरे में बंद अपाहिज और इसके कवि हैं रघुवीर सहाय। सबसे पहले हम कवि के बारे में जान लेते हैं साथियों। रघुवीर सहाय जी दूसरा सप्तक के कवि के रूप में याद किए जाते हैं। दूसरा सप्तक जब मैं कह रही हूँ तो आपको लगता होगा पहला क्या है? पहले सप्तक का नाम है तार सप्तक। 1943 में तार सप्तक आया था। अज्ञेय जी ने सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन अज्ञेय, इनका नाम आपने सुना होगा, इन्होंने एक ये संकलन निकाला था जिसमें सात कवियों को लिया गया था, उनमें तार सब उनको संकलित किया। दूसरा सप्तक जो निकाला उन्नीस सौ इक्यावन में आया। उन्नीस सौ इक्यावन में जो दूसरा सप्तक आया, इसी में रघुवीर सहाय जी की कविताओं को भी संकलित किया गया। और भी बहुत से कवि उसमें थे, लेकिन रघुवीर सहाय जी दूसरा सप्तक के कवि के रूप में सबसे पहली बार पहचाने गए। उसके बाद आप साथियों जानते हैं इनकी बहुत सारे संग्रह आए। इन्होंने उन, इनका जन्म उन्नीस सौ उनतीस में हुआ, लखनऊ में, उत्तर प्रदेश के रहने वाले थे। और सीढ़ियों पर धूप में, हंसो हंसो जल्दी हंसो, आत्महत्या के विरुद्ध, इस तरह के जब संग्रहों का आप नाम सुन रहे होंगे तो आपको समझ में आ रहा होगा कि रघुवीर सहाय जी की कविताओं की विशेषता क्या है। इन्होंने बहुत ही ऐसी भाषा के बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे, लेकिन आप इस पहले तो आप इसी से समझने की कोशिश करिए कि वो किस तरह की कविताएँ लिखते थे। इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिल चुका है और इनका, इनकी मृत्यु 1990 में दिल्ली में ही हुआ। इनकी एक और विशेषता है, इन्होंने गद्य भी लिखा है, ये बहुत अच्छे गद्यकार भी हैं। ये कविता तो खैर लिखते ही रहे हैं, इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार कविता के लिए ही मिला है, मैंने आपको बताया। इसके साथ ही ये बहुत अच्छे पत्रकार रहे हैं। आपने दिनमान नामक पत्रिका का नाम सुना होगा, और दिनमान पत्रिका जो कि साप्ताहिक थी, और इस पत्रिका के संपादक ये रहे हैं बहुत समय तक, काफ़ी समय तक, सालों तक इसके संपादक रहे हैं। इसके अलावा कल्पना से जुड़े रहे, इस कल्पना नाम की पत्रिका से, इसके अलावा नवभारत टाइम्स से जुड़े रहे, तो बहुत से पत्र पत्रिकाओं से भी ये जुड़े रहे हैं। इसलिए एक पत्रकारिता का एक लंबा अनुभव इनके पास था। आज की इस कविता में भी आप देख रहे होंगे कि शीर्षक ही है कैमरे में बंद अपाहिज, यानी यहाँ भी कहीं न कहीं पत्रकारिता से जुड़े हुए शब्दावली ही आ रही है। तो कुल मिलाकर के इनकी कविता की विशेषता पत्रकारिता भी है। अब थोड़ा सा इनकी कविता की भाषा के बारे में जान लेते हैं।
इनके यहाँ कविता की भाषा में एक खास विशेषता ये दिखेगी कि सड़क की भाषा, बिल्कुल संसद की भाषा, यानी राजनीतिक भाषा, सड़क की भाषा, या कह सकते हैं कि गली मोहल्लों की भाषा को इन्होंने एक स्थायी नागरिक अपनी कविता का बना दिया। तो इनकी कविता में हमेशा ये शब्दावली दिखाई पड़ेगी। तो ये आत्महत्या के विरुद्ध ही देख लीजिए, शब्द देख लीजिए कहाँ से आया है। या आप हंसो हंसो जल्दी हंसो, रामदास नाम की इनकी एक कविता जो बहुत मशहूर हुई है, बिल्कुल आम आदमी पर केंद्रित है। इनकी बहुत आत्महत्या के विरुद्ध कविता में भी ऐसे ऐसे विषय आए हैं जो कि आपको हमेशा बांधेंगे। एक कविता जो मुझे बहुत पसंद है इनकी, जिसमें एक लाइन आती है जो बड़ा मशहूर है। मैं रग, लगता है, मुझे लगता है कि रघुवीर सहाय को समझने के लिए इस लाइन को, इस पंक्ति को पढ़ना बहुत ज़रूरी है, जहाँ वो जिक्र करते हैं कि ना टूटे ना टूटे तिलिस्म सत्ता का, मेरे भीतर एक कायर टूटेगा। बोल, वो कहते हैं ना कि कुछ होगा कुछ होगा अगर मैं बोलूँगा, कुछ होगा कुछ होगा अगर मैं बोलूँगा, न टूटे न टूटे तिलिस्म सत्ता का, मेरे अंदर एक कायर टूटेगा। साथियों, आप समझ पा रहे होंगे कि अक्सर क्या होता है कि हम कई बार अपने आप को बोलने से रोक लेते हैं, सही बात कहने से रोक लेते हैं, ये सोचकर कि बोलने से क्या होगा, कुछ भी नहीं होता है। लेकिन ये पत्रकार का दिल है, ये पत्रकार की भाषा है जो ये कह रही है कि नहीं, बोलने से बहुत कुछ होता है, कुछ होगा कुछ होगा अगर मैं बोलूँगा, परिवर्तन होगा। परिवर्तन तब होगा जब आप कुछ बोलेंगे। चुपचाप बैठे रहने से, हाथ पे हाथ धरे रख रहने से कुछ भी परिवर्तन नहीं होगा। आप बोलेंगे तो कुछ होगा। और मान लीजिए कि आपके बोलने से परिवर्तन नहीं भी होता है, मान लीजिए, कवि कहता है कि कम से कम ये तो होगा कि मेरे भीतर एक कायर टूटेगा। अगर हमारी कायरता ही थोड़ी देर के लिए टूट जाए, कायरता ही हमारी ख़त्म हो जाए, तो कम से कम यह भी कम बड़ी चीज़ नहीं है। ये अपने आप में देख लीजिए कितनी ऊर्जावान पंक्तियाँ हैं, कितनी ऊर्जा देने वाली पंक्तियाँ हैं। तो इस तरह की शब्दावली को लेकर आने वाला यह कवि जब कैमरे में बंद अपाहिज कविता को लेकर आता है हमारे सामने, तो लगता है कि ये सीधे-सीधे उसका भोगा हुआ यथार्थ है, जिया हुआ यथार्थ है। और यहाँ पर जब कविता शुरू होती है, आप खुद देख लीजिएगा, इसमें एक नाटकीय नाटकीयता दिखाई पड़ेगी। इनकी कविताओं में आपको कहानीपन दिखाई पड़ेगा, नाटकीयता दिखाई पड़ेगी, मार्मिक उजास दिखाई पड़ेगा और व्यंग्य तो है ही। इस कविता में भी खास तौर से व्यंग्य बुझे बाण आपको दिखाई पड़ेंगे। और छंदानुशासन जिसको मैं कहती हूँ, आप मुक्त छंद की कविताओं में तुलसीदास में पढ़ेंगे और लोगों में पढ़ेंगे, छंद तो खूब पढ़ा होगा आपने, लेकिन मुक्त छंद की कविताओं में छंदों का जो उजास होता है, छंदों का जो एक उदात्तता होती है, वो आपको इनके यहाँ दिखाई पड़ेगा। मैंने जैसे पहली ही पंक्ति पढ़ी, कुछ होगा कुछ होगा अगर मैं बोलूँगा, न टूटे न टूटे तिलिस्म सत्ता का। आप सोच लीजिए, ये मुक्त छंद की कविता है, लेकिन इसमें एक छंदात्मकता है बाकायदा। अगर इस छंदों के साथ इसे न पढ़ा जाए तो इसके अर्थ को आप नहीं समझ पाएंगे। खासतौर से बहुत सी साधारण सी कविता दिखाई पड़ती है, लेकिन इसमें विशेष बात यह है कि एक बिल्कुल कैमरे में अपा, जो अपाहिज है उसकी पीड़ा को व्यक्त किया गया है। इस पूरी कविता के माध्यम से तीन चार बातों को हम जानने की कोशिश करेंगे। एक तो ये कि जो विशेष आवश्यकता वाले लोग हैं उनकी समस्याओं को हमें कितनी संवेदनशीलता से समझने की ज़रूरत है, उनके लिए कैसी भाषा का प्रयोग करने की ज़रूरत है। भाषा और समावेशी कह सकते हैं लोगों को जिनका समावेश करना है, विशेष आवश्यकता वाले लोगों को, उनकी संवेदना से कैसे भाषा को जोड़ा जाए, इसकी समझ विकसित हो सकती है। दूसरी बात, मीडिया पर्सन को या मीडिया में रहने वाले लोगों को भाषा के प्रति कितना संवेदनशील होने की ज़रूरत है, यह भी हमें समझ आ पाएगी। और मीडिया के बहाने आप कह सकते हैं कि ये तो मीडिया तो एक बहाना है, और मीडिया के बहाने उन सभी लोगों को जो भाषा को संवेदनशीलता से नहीं बरतते हैं, उन सबको कहीं ना कहीं कभी उन सब पर कभी व्यंग करता है, पूरी तरह से व्यंग्य है ये। तो हर कोई एक पूरा का पूरा बिकाऊ हो चुका है, भाषा भी बिकाऊ हो चुकी है, हमारे हर कार्यक्रम बिकाऊ हो चुके हैं, तो हम सिर्फ बेचने के लिए भाषा का प्रयोग करते हैं। इस पर कहीं ना कहीं कवि ने व्यंग किया है। बहुत सुंदर है, इसे पढ़ने और समझने की ज़रूरत है। कविता बहुत छोटी सी है। कविता का शीर्षक है कैमरे में बंद अपाहिज। अपाहिज शब्द से आप खूब वाकिफ हैं कि जाहिर है कि एक ऐसा व्यक्ति जो जो कहीं ना कहीं अपंग है, किसी न किसी अंग से अपंग दिखाई पड़ रहा है और उसे कैमरे में बंद किया गया, यानी उस पर आधारित यह कार्यक्रम है और उस कार्यक्रम से संबंधित यह कविता है। हम दूरदर्शन पर बोलेंगे, हम समर्थ शक्तिवान, हम एक दुर्बल को लाएंगे एक बंद कमरे में। पहली पंक्तियां, पहले चार पंक्तियों को हम समझने की कोशिश करते हैं। इसमें शुरुआत ही हुई है कि दूरदर्शन पर बोलेंगे, यानी दूर दूर तक अपनी बात बताना चाहेंगे। दूरदर्शन का काम ही क्या है कि यहाँ से हम बोलते हुए कि पूरी दुनिया तक हमारी बात पहुँच जाए, कम से कम देश तक तो पहुँचे ही और पूरी दुनिया तक भी उसके बहाने से पहुँच जाए। तो हमें देख कर के, हमारे इस कार्यक्रम को देख कर के पूरी दुनिया उसको समझे जाने। और अगली पंक्ति पर ध्यान रखिएगा, हम समर्थ शक्तिवान, हम एक दुर्बल को लाएँगे एक बंद कमरे में। हम लोग जो जिसके पास सारी सामर्थ्य है, शक्तिशील, शक्तिशाली है, क्योंकि वो सब कुछ को उजागर करने में सक्षम है। जो मीडिया का संचालक है, जो इस कार्यक्रम का संचालक है, वह कार्यक्रम संचालक बाकायदा सब कुछ को दिखा पाने में सक्षम है। उसकी भूमिका बड़ी ही महत्वपूर्ण हो जाती है। साथियों, आपने सुना होगा कि मीडिया को चौथा स्तंभ कहा जाता है लोकतंत्र का। क्यों कहा जाता है? तीस, तीन कौन से स्तंभ है पता है? कार्यपालिका, न्यायपालिका, व्यवस्थापिका और चौथा स्तंभ कहा जाता है मीडिया को। एक बड़ी भूमिका लोकतंत्र को बनाए रखने में मीडिया की भी है, लेकिन इस भूमिका से अलग अगर हम किसी भूमिका को अदा कर रहे हैं तो निश्चित रूप से हमारा, हम अपने रोल से, अपनी भूमिका से भटक गए हैं। यहाँ कवि उसी ओर इशारा कर रहे हैं कि दूरदर्शन जो बहुत शक्तिशाली है, जो बाकायदा उसकी भूमिका बड़ी शक्तिशाली है, किसी भी मीडिया पर्सन की, मीडिया व्यक्ति में काम करने वाले कार्यकर्ता की बहुत बड़ी भूमिका है उस पत्रकार की, और उस बड़ी भूमिका, उस शक्तिशाली भूमिका का वह क्या उपयोग कर रहा है, क्या उसका दुरुपयोग कर रहा है। तो यहाँ विरोधाभास खड़ा किया है कवि ने कि जो शक्तिशाली है, जो समर्थ है, वह किसको ला रहा है? वह दुर्बल को ला रहा है, वह कमजोर को ला रहा है। तो एक तरफ शक्तिशाली, दूसरी तरफ दुर्बल, कमजोर। तो ये दोनों को साथ रख करके कविता में एक विरोधाभास खड़ा किया गया है। विरोधों को एक साथ जब कोई कवि रखता है ना, तो ये उसकी बहुत बड़ी ताकत होती है कि किसी को कैसे कैसे एक सामर्थ्य और जो शक्तिशाली है वह क्यों एक विरोध को, इसको हमारे यहाँ सामान्य अर्थों में अगर कहा जाए तो विरोधाभास अलंकार भी कहा जाता है। और तीसरा एक और महत्वपूर्ण बात है, इसमें अगली पंक्ति में आता है कि बंद कमरे में, कहाँ लाएँगे? बंद कमरे में, जहाँ वह कहीं भाग, कहीं उसके पास गुंजाइश ही नहीं है खुलेपन की, तो एक बंद कमरे में लाएँगे जहाँ उसको और आगे पंख फैलाने की, आगे चलने की गुंजाइश ही नहीं है, सोचने की गुंजाइश नहीं है, उसी बंद कमरे में ला कर के उस कमज़ोर को और कमज़ोर बनाने की कोशिश की जाएगी। ऐसा कार्यक्रम साथियों आपने अक्सर देखा होगा। जब कोई दुर्घटना होती है, आप देखते होंगे कि उस दुर्घटना का जब भी कोई आँखों देखा हाल कोई बताता है तो अक्सर क्या होता है, जो बहुत ज़्यादा भुक्तभोगी है उससे उस वक्त पूछा जाता है कि आपको कैसा लग रहा है। जब वो निहायत कष्ट झेल रहा होता है व्यक्ति, उससे यह पूछा जाता है कि आपको कैसा लग रहा है। ये सवाल अपने आप में एक हास्यास्पद सवाल हो चुका है आज के समय में। कैसा लग रहा है, आपको ऐसा क्यों लग रहा है, आप ऐसे क्यों हैं, इस तरह की सवाल अपने आप में क्रूरता की निशानी है। न्याय, न्याय कहना चाहिए कि मीडिया की क्रूरता का द्योतक है, मीडिया की क्रूरता का पहचान है। केवल मीडिया नहीं, मीडिया के बहाने से सामान्य लोगों की क्रूरता का द्योतक है यह। ये शब्दावली का प्रयोग संवेदना को किस तरह से खत्म करने वाली, संवेदनशीलता को खत्म करने शब्दावली है।
अब अगला जो आया है उससे पूछेंगे तो आप क्यों अपाहिज हैं, तो आप क्या अपाहिज हैं, तो आप क्यों अपाहिज हैं, आपका अपाहिजपन तो दुख देता होगा, देता है। फिर एक ब्रैकेट में कवि ने लिखा है, कैमरा दिखाओ इसे बड़ा बड़ा। इस पूरी कविता में साथियों आपका ध्यान जाएगा कि जगह जगह ब्रैकेट का प्रयोग किया गया है, कोष्टक का प्रयोग किया गया है। कोष्टक का प्रयोग कहाँ किया जाता है? नई कविताओं में कॉमा, फुल स्टॉप, कोष्टक, इन सब का एक अर्थ होता है। शब्द तो अर्थ देते ही देते हैं, शब्दों के साथ साथ ये कोष्टक भी एक नया अर्थ देते हैं। जैसे कोष्टक में वो बातें कही जाती हैं जो किसी बात को हम पहली पंक्ति में सीधे सीधे खुली पंक्ति में समझा नहीं पा रहे हैं, तो हम उसको समझाने के लिए और ज़्यादा, या वो बातें जो हम सबको नहीं बताना चाहते हैं वो भी हम कोष्टक में रखते हैं। तो कोष्टक में दो तीन बातें रखी जाती हैं। एक तो ये कि जहां हम पंक्ति से समझा नहीं पा रहे हैं अपनी बात को, तो उस बात को हम समझाने के लिए किसी उदाहरण के साथ कोष्टक में रख देते हैं। दूसरी वहाँ भी कोष्टक में प्रयोग किया जाता है जहाँ हम लोग आ, कोई सांकेतिक बात कहनी होती है या समझाने के लिए। ये आप देखिएगा साथियों कि जब हम स्क्रिप्ट लिखते हैं, जब हम लोग स्क्रिप्ट लेखन करते हैं या नाटक का लेखन होता है, तो नाटक में क्या होता है, रंगमंचों के निर्देश भी दिए जाते हैं। नाटक लिखते समय आप देखिएगा, नाटक पढ़ते समय रंगमंच का निर्देश भी दिया जाता है। बिल्कुल उसी तरह से इस कविता को मैंने आपको पहले ही बताया था कि रघुवीर सहाय की कविता में कहानीपन भी दिखाई पड़ेगा, नाटकीयपन भी दिखाई पड़ेगा। तो वो नाटकीयता यहाँ दिखाई पड़ रही है आपको कि उन्होंने एक निर्देश भी दिया है, साथ साथ चलते जा रहे हैं। केवल आप पाठकों से नहीं बात कर रहा है यहाँ कवि, केवल पाठक सामने नहीं है, बल्कि पाठक के साथ साथ उसके सामने एक तीसरा व्यक्ति भी मौजूद है जो कैमरा संचालित कर रहा है, जो कैमरे के साथ है। तो उस कैमरा के संचालित करने वाला व्यक्ति भी उसके साथ है और उसको भी वह बात जो उसको निर्देश देने हैं वह कोष्टक में देता चला जा रहा है। इसमें कई सारे सवाल किए गए हैं। पहला सवाल है तो क्या आप अपाहिज हैं, यानी किसी अपाहिज व्यक्ति से जो अपंग है उससे यह सवाल बिल्कुल निरर्थक सवाल है। तो कैमरा पर दिखाने के लिए इस तरह के निरर्थक सवालों को भी उससे किया जाएगा और उसके कष्ट को और भी ज़्यादा बढ़ाया जाएगा। ऐसा अक्सर आप देखते हैं। अब दूसरा सवाल, तो आप क्यों अपाहिज हैं? अब यह सवाल भी बिल्कुल निरर्थक सवाल है। दूसरा सवाल किया जाएगा क्यों अपाहिज हैं, बिल्कुल उसी तरह कि ये सवाल बिल्कुल उसी तरह का है साथियों कि जैसे किसी पुरुष से पूछा जाए तो आप क्यों पुरुष हैं, तो आप क्यों स्त्री हैं, बिल्कुल उसी तरह से, बिल्कुल वह सामान्य है, वह अपने घर में बिल्कुल सामान्य और लोगों की तरह जैसे रहते हैं बिल्कुल उसी तरह से वह भी रहता है, लेकिन उसकी असामान्यता का बोध समाज करवाता है, उसकी असामान्यता का बोध कैमरा करवाता है, कोई और नहीं करवाता है। आपका अपाहिजपन तो दुख देता होगा। अब तीसरा क्वेश्चन है कि आपका अपाहिजपन तो दुख देता होगा। अब ये तीन सवाल लगातार उस पर दागे जा रहा है कि क्या यह दुख देता है, तकलीफदेह है। अब यह सवाल भी अपने आप में बिल्कुल निरर्थक है कि किसी से यह कहना, किसी गरीब से यह कहना कि आपको भूखापन, आप जो भूखे हैं ये आपको कष्ट देता होगा। बिल्कुल उसी तरह से ये सवाल भी है कि आपका यह अपंगता आपको कष्ट देती होगी। ये कोई पूछने का सवाल नहीं है, निहायत एक कह सकते हैं कि असंवेदनशीलता का परिचायक है। तो असंवेदनशीलता हमारी मीडिया की दुनिया में, और ये ध्यान रखिए कि यह कविता तो बहुत पहले लिखी गई थी, आज की मीडिया में ये बहुत ज़्यादा दिखाई पड़ेगा। तो मीडिया की दुनिया में, मीडिया तो बिल्कुल एक आजकल कहा यह जाता है कि अगर समाचार न देखिए तो आप ज़्यादा अच्छे रहेंगे। तो अधिकांश चैनलों को आप देखना बंद कर दीजिए तो आप एक सामान्य मनुष्य बने रहेंगे। तो सामान्य मनुष्य बने रहने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप इन सवालों पर विचार कीजिए। फिर अगला वाक्य, अगला है कि देता है, ये भी सवाल में पूछा गया है, प्रश्न किया गया है, क्या देता है? सब बार बार उसी क्रूरता की ओर ले जाना, बार बार उसी क्रूरता को रिपीट करना, दोहराना इस पूरी कविता में हो रहा है। ये चार सवाल जो आए हैं, इन चारों सवालों को बार बार दे करके कवि यह बात कहना चाहता है कि ऐसे निरर्थक सवालों को दे करके मीडिया अपने ऊपर सवाल खड़ा कर रही है, अपनी भूमिका पर सवाल खड़ा कर रही है, संवेदनशीलता पर सवाल खड़ा कर रही है। अब अगली पंक्ति पर ध्यान दीजिए, कैमरा दिखाओ इससे बड़ा बड़ा। तीसरी तरफ निर्देश भी दिया जा रहा है कि कैमरा को ये भी कहा जा रहा है कि तुम इसको और ज़्यादा, जब ये चुप हो जा रहा है, कसमसाता हुआ है, इसकी चेहरे पर एक कसमसाहट दिखाई पड़ रही है, उस कसमसाहट को, उस दुविधा को बड़ा बड़ा दिखाया जाना चाहिए, दर्शक उसे देखे और वह महसूस करे उसी कसमसाहट को, जिस कसमसाहट को उस अपाहिज के चेहरे पर दिखाई पड़ रहा है, अपंग के चेहरे पर जो दिखाई पड़ रहा है, उसको महसूस कराने के लिए इसको बड़ा बड़ा दिखाया जाना चाहिए। आप ध्यान रखिए, मैंने पहले ही शब्द कहा था कि आचार संहिता इसको अलाउ नहीं करती है। आचार संहिता बाकायदा ये कहती है कि यह गलत है, किसी की भी संवेदनशीलता को से खिलवाड़ करना या क्रूरता का परिचायक है। तो ये बात यहाँ उसी ओर इशारा कर रही है। फिर कहते हैं, हाँ तो बताइए आपका दुख क्या है, जल्दी बताइए, वह दुख बताइए, बता नहीं पाएगा। अब जल्दी बताइए शब्द भी किस ओर इशारा कर रहा है कि कैमरे में जो भी दिखाया जाता है उसकी समय की का कीमत होती है, एक समय है ना, निर्धारित समय है, और एक एक मिनट का कीमत है।
एक एक मिनट जाया नहीं होना चाहिए, हर मिनट में कुछ बात जानी चाहिए जो बिकाऊ हो, व्यावसायिक हो। यानी कि हम मीडिया पर देने वाले कार्यक्रम दूरदर्शन या किसी भी चैनलों पर देने वाले, यहाँ दूरदर्शन दूरदर्शन नहीं है, दूरदर्शन से मतलब सिर्फ ये है कि कोई भी चैनल, तो चैनलों पर दिए जाने वाले या वीडियो कार्यक्रम जो दिए जाते हैं वो अधिकांश व्यावसायिकता की ओर ले जाते हैं। कहीं ना कहीं बेचना उसका उद्देश्य होता है, कार्यक्रमों को बेचना उसका उद्देश्य होता है। ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसे देखेंगे, टीआरपी ज़्यादा होगी, टीआरपी ज़्यादा होगी तो उसकी और ज़्यादा उसका विकास होगा, उसको वो आगे बढ़ेगा। तो जल्दी बताइए उस ओर इशारा कर रहा है, ध्यान रखिए कि जल्दी बताइए जो कह रहा है, जल्दी बताइए, वह दुख बताइए और वह बता नहीं पाएगा। अब आगे कहते हैं, सोचिए, बताइए, आपको अपाहिज होकर कैसा लगता है? कैसा यानी कैसा लगता है, वो इशारा करता है कि क्या ऐसा लगता है, बहुत दुखी हो जाते हैं। फिर ब्रैकेट का यहाँ इस्तेमाल किया गया है, हम खुद इशारे से बताएंगे कि क्या ऐसा, यानी बहुत ज़्यादा दुखद होता है, तकलीफदेह होता है, बहुत ज़्यादा, यानी खुद से उसे प्रॉम्प्ट करेंगे, मीडिया की एक भूमिका, उसे प्रॉम्प्ट करेंगे ये कहने के लिए कि हाँ ऐसा लगता है। जैसे किसी के मुंह में शब्दावली को दे देना, बिल्कुल उसी तरह से ज़बरदस्ती हम उसकी संवेदना को उजागर करके बेचना चाहते हैं और समाज के सामने ले जाना चाहते हैं। फिर वो कहता है सोचिए, बताइए, थोड़ी कोशिश करिए, यह अवसर खो देंगे। सारी कोशिशों के बावजूद होता क्या है कि वह जवाब नहीं देता है। उसकी कसमसाहट, उसकी पीड़ा सिर्फ उसके चेहरे पर आती है, लेकिन वह कुछ भी जवाब नहीं देता है। फिर क्या यहाँ पर पंक्तियाँ आती हैं, आप जानते हैं कि कार्यक्रम रोचक बनाने के वास्ते हम पूछ पूछ कर उसको रुला देंगे, इंतजार करते हैं आप भी उसके रो पड़ने का, करते हैं? यह प्रश्न पूछा नहीं जाएगा। बहुत सुंदर वर्णन है कि हर हमारी कोशिश ये होती है, कैमरामैन की कोशिश ये होती है, संचालक की कोशिश ये होती है कि किसी भी तरह से उस अपाहिज को कैमरे के सामने रुला देना है। अगर वह अपने दुख को लेकर के रोएगा तो उसकी संवेदना बिकाऊ होगी, उसका, उसके आंसू बिकाऊ होंगे। तो उस आंसू को बेच करके जनता को भी रुलाना है, दर्शकों को भी रुलाना है। जो देखता है वह भी उसके साथ, और दोनों साथ रो सकें तो निश्चित रूप से कार्यक्रम ज़्यादा सफल हो पाएगा। दोनों साथ हंसें तो कार्यक्रम ज़्यादा सफल होगा। तो ये कार्यक्रम की सफलता के लिए हम इस तरह की कोशिशें करते हैं, इस तरह की स्थितियां पैदा कर देते हैं कि कोई अपनी स-, कह सकते हैं कि अपनी भावनाओं को अभिव्यक्त नहीं कर पा रहा है, फिर भी हम उसको ज़बरदस्ती उसको अभिव्यक्त करने के लिए कहते हैं। फिर ब्रैकेट का इस्तेमाल किया गया है कोष्टक का, यह प्रश्न पूछा नहीं जाएगा।
रो पड़ने वाली बात सिर्फ उनके मन में है, यानी कुल मिलाकर के हम व्यावसायिकता व्यावसायिकता की ओर ले जाने का जो हमारा उद्देश्य है, कार्यक्रम को सफल बनाने का जो हमारा उद्देश्य है, कार्यक्रम को सफल बनाने का उद्देश्य, व्यावसायिक बनाने का उद्देश्य यह है कि दर्शक और जो जो व्यक्ति कैमरे के सामने बैठा है, दोनों को एक साथ एक भाव आने चाहिए, चाहे वो रोने का भाव हो चाहे हंसने का भाव हो, एक साथ आना चाहिए। उन भावों को उजागर करना इस कार्यक्रम का उद्देश्य है। फिर आगे कहा जाता है, फिर हम पर्दे पर दिखलाएंगे फूली हुई आंख की एक बड़ी तस्वीर, बहुत बड़ी तस्वीर, और उसके होठों पर एक कसमसाहट भी। आशा है आप उसे अपनी अपंगता की पीड़ा मानेंगे, उसकी अपंग अपंगता की पीड़ा मानेंगे। बड़ी सुंदर यहाँ पर फिर ब्रैकेट में कहा गया है कि जो उसके चेहरे पर कसमसाहट है वो जवाब नहीं दे पा रहा है, इसलिए जवाब नहीं दे पा रहा है कि वह अपने दुख को याद कर रहा है, बल्कि इसलिए भी उसे जवाब नहीं दे पा रहा है कि यह सवाल अपने आप में निरर्थक है। इन निरर्थक सवालों का जवाब उसके सामने नहीं है। जो सब जवाब उसके सामने है नहीं, वो जवाब आज कैमरा उससे मांग रहा है, पत्रकार उससे मांग रहा है। उसके चेहरे पे कसमसाहट है, उस कसमसाहट को भी यहाँ पर अभिव्यक्त करने के लिए शब्दावली दी गई है और कोष्टक में ये बात कही जा रही है कि अब बाद में चल कर के यह भी कवि कह रहा है, है कि थोड़ी सी कसर रह गई, और ये मीडिया पर्सन की ओर से कह रहा है कि जो कुछ भी कहना चाह रहे थे कि एक साथ रुला सकें दर्शक को भी और जो इस अपाहिज व्यक्ति जो वहाँ बैठा हुआ है उसकी संवेदना को इस तरह से उजागर किया जाए कि उस संवेदना से दर्शक भी साथ में रोएं और वहाँ बैठा व्यक्ति भी रोए। लेकिन यह उद्देश्य पूरा नहीं हो पाता है। जब वो पूरा नहीं होता है तो थोड़ी सी कसर रह गई कह करके आखिर में ये कार्यक्रम ख़त्म होता है तो फिर एक टिप्पणी की जाती है और यह इस टिप्पणी में बाकायदा ये कहा जा, कहा जाता है कि सामाजिक कार्यक्रम को बनाते समय एक थोड़ी सी कसर रह गई। ये सामाजिक कार्यक्रम आप देख रहे थे अभी तक, और अभी तक जो पूरी संवेदना दिखाई पड़ रही थी, उसकी आवाज़ में कसमसाहट दिखाई पड़ रही थी, वो सब कुछ बदल चुका है, यानी पर्दा बदल चुका है और अब वो हंसते हुए ये बात कह रहे हैं कि अभी आप देख रहे थे एक सामाजिक कार्यक्रम। ये ध्यान रखिए कि ये पूरी जो नाटकीयता है और कह सकते हैं कि संवेदना के साथ जो खिलवाड़ कर रहा है और संवेदना को लेकर के जिस तरह की क्रूर अभिव्यक्तियाँ की जा रही हैं, उस उन अभिव्यक्तियों की ओर यहाँ व्यंग्य किया गया है इस पूरी कविता के माध्यम से। और ख़ास तौर से हम लोग एक सामान्य कह सकते हैं स्त्री पुरुष या बच्चे इस रूप में तो हम लोगों को जानते हैं, लेकिन एक व्यक्ति का कोई अंग नहीं रहा, उसके साथ किस तरह की संवेदनशीलता बरतनी चाहिए, किस तरह की भाषा बर, बरतना चाहिए, इसका इसकी समझ हम नहीं विकसित कर पा रहे हैं। तो इस कविता को पढ़ने पढ़ाने का एक सबसे पहला उद्देश्य हमारा यही था कि हम एक संवेदनशील मनुष्य तो बने ही, साथ ही हर तरह के लोगों से बात करने के लिए हमारे पास हमारी भाषा में संवेदनशीलता हो, हमारी भाषा शांति स्थापित कर सके। तो इस भाषा की विशेषता को समझने के लिए कवि इस कविता को लेकर के आया और इस कविता के कोष्टकों के माध्यम से ऐसी बात भी बताने की कोशिश की कि केवल कवि या पाठक ही नहीं है सामने, बल्कि एक तीसरा व्यक्ति भी है जो कैमरा है, यानी दूसरे की आँखों से देखा जाना। लेकिन कैमरा सिर्फ कैमरा ही नहीं है, कैमरा यहाँ उस बात का भी प्रतीक है कि दूसरों की आँखों से देखा जाना, व्यावसायिक कार्यक्रम या ये कह सकती व्यावसायिकता हमारी प्रधान हो जाना, या बेचना, किसी भी बात के लिए बेचना, हम संवेदना को भी बेचने के लिए आजकल उतारू हो चले हैं। केवल हमारा सामान ही नहीं हम बेचते हैं, अब आजकल हम भावनाएँ भी बेचते हैं, और भावनाएँ को बेचने के लिए किस तरह की स्थितियाँ पैदा कर इसके लिए सबसे सुंदर उदाहरण लेकर यहाँ कवि प्रस्तुत हुआ है कैमरे में बंद अपाहिज। तो कोष्टकों पर ध्यान दीजिए साथियों, कोष्टक में कोई चीज़ आती है तो उसका मतलब क्या होता है, ये नई कविता की विशेषता है। नई कविताओं में कॉमा, फुल स्टॉप, कोष्टक, इन सब की विशेषताएँ आप देखेंगे। तो आज की इस कविता में हम यहीं तक बातें करते हैं, फिर कभी इस कविता को लेकर आपके सामने हाजिर होंगे और बहुत सी और बातों के साथ, भाषा की विशेषताओं के साथ। तब तक आप सोचते रहिए कि इनमें कोष्टक क्यों आए हैं और क्यों मीडिया की इस प्रधानता को या मीडिया की इस विशेषता को लेकर के कवि आया है और आज से उसका क्या संदर्भ बनता है, आज से क्या उसका संबंध बनता है, आज की मीडिया किस ओर ले जा रही है हमें, आज की मीडिया की भाषा किस ओर ले जा रही है, इस पर भी आप सोचते रहिए और ज़रूर लिखिए, अपने कहीं ना कहीं किसी पैराग्राफ में लिखिए और हो सके तो अखबारों में दीजिए और नहीं तो नेट पर लिखिए। बहुत से साधन हैं, बहुत से माध्यम हैं, उन माध्यमों के ज़रिए आप लिखते रहिए, फिर आपसे हम मिलेंगे।